हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे अपना चैप्टर फोर। आगे से जो हमारा टॉपिक था आज हम कवर करेंगे रोल ऑफ operating system जो जो टॉपिक है वहाँ से कवर करेंगे। जो बच्चे पहली बार इस चैनल पर आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बिकॉज इस चैनल पर क्लास इलेवन के लिए Computer Science के लेक्चर्स आपको फ्री में मिल रहे होंगे और साथ में इलेवेंथ के साथ साथ ट्वेल्थ के लिए भी लेक्चर्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो हम शुरू करते हैं। अब जिस दिन जो भी बच्चों को मेरे नोट्स चाहिए हो, बिकॉज ये थ्योरेटिकल चैप्टर है तो मैं नोट्स से ही पढ़ा रहा हूँ। अगर आप लोगों को भी मेरे नोट्स चाहिए हो तो आप लोग जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ग्रुप का लिंक दिया गया है वहाँ से आप जाके चेक कर सकते हैं। चैप्टर थ्री के नोट्स वहाँ पे ऑलरेडी अवेलेबल हैं। अब सबसे पहले तो हमें ये समझना, बिकॉज हम अभी तक पढ़ चुके थे, हमने अभी तक क्या किया था, कंपाइलर और इंटरप्रेटर की मदद से हमारी जो फाइल है वो डॉट ई एक्स ई फॉर्मेट में कन्वर्ट हो गई थी। अब ई एक्स ई का मतलब क्या होता है, ई एक्स ई का फुल फॉर्म होता है एग्जीक्यूटेबल। क्या होता है? एग्जीक्यूटेबल होता है। ओके, अब हमें करना क्या है, देखो अब हमारी जो बारी है, हमको ज़रूरत क्या है, ओएस है क्या बेसिकली। देखो ओएस क्या है, आपने लिख तो दिया भैया ओएस, तो देखो ओएस होता है हमारा operating system. क्या होता है ओएस? हमारा होता है operating system. अब इस डॉट ई एक्स ई फाइल को रन करने के लिए हमको ज़रूरत पड़ेगी किस चीज़ की, ओएस की। ओएस क्या है? Operating system को ही हम शॉर्ट में ओएस बोल देते हैं। ओके, ठीक है भैया, यहाँ तक इतनी बात क्लियर है। अब अब यहाँ से कुछ कुछ टर्म्स आप समझ लो कि प्रोसेस क्या होता है। क्या प्रोसेस, देखो हर चीज़ का आपको सेकंड नेम भी बताऊंगा। प्रोसेस को हम यहाँ पे जॉब भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जॉब। ठीक है, अगर हम जनरल लाइफ में देखें तो प्रोसेस बेसिकली क्या है, एक यहाँ से स्टार्टिंग से डेस्टिनेशन तक जाने का जो एक सफ़र है, ठीक है, हिंदी में अगर हम बात करें तो प्रोसेस होता है वही, इसका ऑल्सो नोन एज जॉब। अब एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को आगे देखने से पहले आप इस वीडियो के नोट्स बना लीजिए, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, बिकॉज ये थ्योरेटिकल है और आपको अच्छे से नोट्स बनाना भी आ जाएगा। ठीक है, अब प्रोसेस, अब हम प्रोसेस को देखो डिफाइन कैसे करेंगे। हम प्रोसेस को डिफाइन कर सकते हैं आर रनिंग प्रोग्राम। अब ये हो गया एक सिंपल वर्ड में कि आर रनिंग प्रोग्राम हो गया, बट अगर हम स्टैंडर्ड शब्दों का इस्तेमाल करें तो हम इसको बोलेंगे एन एग्जीक्यूटिंग फाइल। ठीक है, एन एग्जीक्यूटिंग एंटाइटी बोला गया है, सॉरी इसको बोला गया है एन एग्जीक्यूटिंग एंटाइटी, एंटिटी, ठीक है, is known as process. Okay, is known as process. अब भैया आप देखो, मैं यार नोट से देख के पढ़ाता हूँ बिकॉज ये थ्योरेटिकल है और मुझे ये सारी चीज़ें याद करने का मुझे कोई मतलब नहीं है अभी। ठीक है, अब आप लोगों के लिए सारी चीज़ें मैं प्रॉपर अपने नोट्स वगैरह बनाए हुए हैं, आप लोग देख सकते हो, और ये भी आपको मिलेंगे इस चैप्टर खत्म होने के बाद में। इस वीडियो में ये चैप्टर खत्म कर दूंगा, उसके बाद और थ्योरी है वो आपको पावर पॉइंट के फॉर्म में उसको बनाया खत्म कर दूंगा, तो ये चैप्टर आपका खत्म हो जाएगा। हो सकता है ये वीडियो आपको आज मिल जाए, अभी तो साढ़े नौ बज रहे हैं, हो सकता है ये वीडियो आपको आज मिल जाए या फिर वीडियो आपको कल मिल जाएगी, और जब कल मिलेगी तो वो दोनों वीडियो आपको एक साथ ही मिल जाएंगी। अब हमारा अगला टॉपिक है कि इस ओएस के फंक्शंस क्या हैं। हमारा अगला टॉपिक क्या है, फंक्शंस ऑफ ओएस। तो ओएस के कई सारे फंक्शन हैं और हर एक फंक्शन को पहले हम देख लेते हैं कौन कौन से फंक्शन है, फिर मैं एक एक फंक्शन को आपको सही से समझाऊंगा और प्रॉपरली जो उसकी प्रोसेस है उसको समझाऊंगा। तो ओएस के हमारे पास कितने हैं, यहाँ पे चार फंक्शन हैं। पहला फंक्शन है प्रोसेस मैनेजमेंट। तो मैंने आपको एक चीज़ सिखाई थी, वो ये कि हमको, हमें क्या करना होता है, हमें जो लिखा है ना उससे हम क्या समझते हैं, इससे हम समझते हैं कि ये प्रोसेस मैनेजमेंट मतलब कि कुछ प्रोसेस को मैनेज कर रहा होगा। ये जब डिटेल में अभी आगे कवर करूंगा तब बताऊंगा। फिर इसके बाद रहेगा हमारा प्रोसेस शेड्यूलिंग, प्रोसेस शेड्यूलिंग। और ये जो ओएस जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, अगर आप आगे बीटेक करना चाहते हैं या फिर आप इंजीनियरिंग लाइन में आएंगे, सीएस पढ़ेंगे, तो ओएस सबसे, ओएस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है आपके इंजीनियरिंग में। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें मेमोरी मैनेजमेंट, मेमोरी मैनेजमेंट, और नेक्स्ट है हमारा आईओ मैनेजमेंट। अब मैं आपको यहाँ से एक चीज़ समझा देता हूँ कि आपको जहाँ पर भी, जहाँ पे भी आपको आई बाई ओ इस तरीके से मिलेगा, देखो आई ओ, तो वहाँ पे आई का मतलब होगा इनपुट और ओ का मतलब होगा हमारा आउटपुट। ओके, हाँ भैया हमको ये बात समझ में आ गई। अब पहले देख लेते हैं कि हमारे पास कौन कौन से फंक्शन है हुए। इसके चार फंक्शन है। पहला फंक्शन क्या, प्रोसेस का मैनेजमेंट, यानी कि भैया हमारे हिसाब से यहाँ पे ना हम कुछ प्रोसेस को मैनेज मैनेज कर रहे होंगे, है ना, ठीक है, बिकॉज मैनेजमेंट का काम क्या होता है कि हम चीज़ों को सही से मैनेज कर रहे होते हैं। नेक्स्ट है हमारा प्रोसेस शेड्यूलिंग। तो हमारे क्या भैया, अब ना ऐसा मुझे लगता है कि हम इसमें कुछ प्रोसेस को शेड्यूल करेंगे कि ठीक है, जैसे हम टाइम टेबल का शेड्यूल करते हैं ना कि सब्जेक्ट हम इतने बजे उठेंगे, इतने बजे हम पढ़ेंगे, फिर हम ये करेंगे ये करेंगे, बट फॉलो कभी नहीं करते हैं ना, है ना, ये तो करते हो। हाँ भैया बात तो आपको सही कह रहे हो। चलो आगे बढ़ते हैं, मेमोरी मैनेजमेंट। अब हमने क्या किया, पहले हमने प्रोसेस को मैनेज किया, प्रोसेस को शेड्यूल कर दिया। अब प्रोसेस को किसी भी काम को करने के लिए हमारा जो कंप्यूटर है उसको चाहिए होती है मेमोरी। तो हम क्या करेंगे, उसको मेमोरी को कैसे मैनेज करना है ये हम सीखेंगे मेमोरी मैनेजमेंट के अंदर। एंड देन हम आएंगे आईओ मैनेजमेंट के ऊपर। अब आईओ मैनेजमेंट क्या है, देखो आई मैंने बताया, आई मतलब इनपुट होता है और ओ मीन्स आउटपुट होता है हमारा। अब हम कैसे इनपुट और आउटपुट को मैनेज करेंगे, अपने जो टास्क है, अपनी जो ई फाइल हम रन करा रहे हैं, ठीक है, इस टास्क को पूरा करने के लिए या फिर हम इस प्रोसेस को पूरा करने के लिए, और हम क्या बोल सकते हैं इस जॉब को पूरा करने के लिए, वो हम अभी आगे पढ़ेंगे। ओके, सबसे पहले हम पढ़ेंगे अपने प्रोसेस मैनेजमेंट के बारे में। अब देखो, जब हर चीज़ को डीप में पढ़ा रहा हूँ ना, बिकॉज कई जगह ये टॉपिक जो पढ़ाया नहीं जाता है, ठीक है, ये बात मुझे पता है। और ये चैप्टर थ्योरेटिकल है, टीचर कह देते हैं अपने आप से पढ़ लेना, और अपने आप से आप कितना पढ़ते हो ये आपको पता है, और साथ में मुझे बहुत अच्छे से पता है, ठीक है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे प्रोसेस मैनेजमेंट। प्रोसेस मैनेजमेंट और एक और चीज़ बोलना चाहूँगा, अगर आपकी राइटिंग अच्छी नहीं है तो राइटिंग को अभी से अच्छी करने का प्रयास करो, बिकॉज आपको जब आगे बोर्ड एग्जाम दोगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा अच्छी राइटिंग का, ठीक है। और तो मेरी राइटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी थी ट्वेल्थ के टाइम पर, अभी भी है, अगर मैं स्लो लिखूंगा तो अच्छी राइटिंग मेंटेन कर सकता हूँ मैं। अब देखो यहाँ क्या होगा, when a program needs to be executed. देखो अगर हमें किसी भी प्रोग्राम को रन करना है तो हम क्या करेंगे, अब ये ओएस के पास जाता है। देखो मैं आपको डायग्रामेटिक समझाता हूँ, चलता हूँ। अगर हमें कोई भी प्रोग्राम चलाना है, ठीक है, बिकॉज हमने भी क्या लिखा था, अगर हमें एक्सी फाइल को चलाना है तो उसके लिए ओएस चाहिए, तो अभी कहाँ जाएगा, ओएस के पास, ठीक है, सीधी भाषा में। अब the process schedules of the scheduler होता है of the OS load into, अब यहाँ से ध्यान समझो, ठीक है, into memory and it becomes a process which executes instructions. देखो होता क्या है, मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है, मैंने सारा कुछ लिख रखा है इसे, कि जो प्रोसेस शेड्यूलर होता है ओएस का, वो मेमोरी में जैसे ही आता है, अब वो बन जाता है क्या, क्या बन जाता है, वो एक प्रोसेस बन जाती है। मैं आपको यहाँ से डायग्रामेटिकली समझा देता हूँ। जैसे ही प्रोसेस शेड्यूलर हमारा जो है, प्रोसेस शेड्यूलर किसका, ओएस का जो आता है हमारा मेमोरी के अंदर, कहाँ आता है, मेमोरी के अंदर। अब यहाँ से आप समझ सकते हो कि थ्योरेटिकल पॉइंट हम कैसे पॉइंट में उनको लिख सकते हैं, ठीक है। वैसे जैसे ही वो मेमोरी के अंदर आ जाता है, कौन, प्रोसेस शेड्यूलर, ये बन जाता है क्या, ये बन जाती है हमारी एक प्रोसेस, ठीक है। अब प्रोसेस जो है वो कैसे काम करेगी, प्रोसेस हमारी काम करेगी as per the given instructions, ठीक है। अब आप जब मेरे नोट्स देखोगे ना तो उसमें थ्योरी लिखी हुई है, ठीक है। अगर आप अपने नोट्स बनाओगे तो आप इस तरीके से लिख सकते हो पॉइंट वाइज, ओके। अब नेक्स्ट क्या है, देखो नेक्स्ट है कि जो प्रोसेस है, अब भाई प्रोसेस को चलने के लिए क्या चाहिए, कुछ मेमोरी चाहिए, ठीक है। So process is given some memory. अब प्रोसेस को क्या चाहिए, प्रोसेस इज गिवन मेमोरी, ठीक है। मैं आप सभी को समझा दे रहा हूँ बिकॉज थ्योरी है और आप छोड़ देते हो, ठीक है, और मुझे याद करने से कोई ज़रूरत नहीं है, बट इसको आप लोगों को पढ़ना है बिकॉज कई लोगों के स्कूल में ये आएगा, इसलिए मैंने कहा इसको कवर करा जाए।
अब इसके बाद आपको कुछ स्टेट्स ऑफ प्रोसेस है, बिकॉज प्रोसेस जो है उसके स्टेट होते हैं। लाइक अगर हम खाना खा रहे हैं, ठीक है, तो वो क्या है, एक प्रोसेस है। अब इसके स्टेट होते हैं ना, आपने बायोलॉजी में पढ़े होंगे, ठीक है, नाइन्थ से टेंथ में है ये, और जिसमें आप पढ़ते हो स्टार्टिंग में कि खाना आपका जो है किस तरह डाइजेस्ट करते हैं, ठीक है, शायद इसमें हम वही पढ़ते हैं, आई थोड़ा भूल गया हूँ मैं, टेंथ में ही था यार जब मैंने पढ़ा था। अच्छा आप तो इलेवेंथ में आ गया, पढ़ चुके होगे। टेंथ में आपने पढ़ा होगा कि कैसे हम सांस लेते हैं, ठीक है, वो डायग्राम वगैरह बनाते थे, वो सारी चीज़। अब हम पढ़ेंगे तो पहले समझ लो स्टेट ऑफ प्रोसेस, और आपको ध्यान से समझाऊंगा। ये डायग्राम है कुछ ऐसे, ये हमारी है स्टार्ट, डायग्राम बना लेना, मैं बना रहा हूँ तुम भी बना लेना, क्या तकलीफ है। रेडी, रनिंग, ठीक है, रनिंग के बाद आएगा टर्मिनल, वेट। अब देखो यहाँ से एरो बड़े ध्यान से समझना, स्टार्ट के बाद ऐसा एरो आएगा और यहाँ से ऐसे आ रहा है ये, और रनिंग के बाद इस तरीके से एक ऐसे, एक इधर को, और ये टर्मिनल। अब अब अगर आप कंफ्यूज ना हो तो मैं इनको नंबरिंग दे देता हूँ। स्टार्ट को मैंने वन दे दिया, रेडी को टू दे दिया है, रनिंग को थ्री दे दिया है, और वेट फोर, टर्मिनल फाइव। अब देखो हर स्टेट को मैं एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिर्फ वन लिख रहा हूँ। वन का मतलब है स्टार्ट, ठीक है, वन का मतलब क्या है, स्टार्ट। अब स्टार्ट क्या है, देखो स्टार्ट से आप क्या समझते हो कि कोई भी चीज़ जब शुरू होती है, ठीक है, यानी कि इसका मतलब है कि the initial state of process, क्या है ये, initial state of a process, ठीक है। अब बात करेंगे टू की, स्टार्ट के बाद क्या है, रेडी। तो अब रेडी क्या है, the process is ready after wait, the process is ready after wait, the process is ready after wait. और ये प्रॉपरली स्टेट्स हैं सारी, ठीक है। लाइक ये स्टार्ट स्टेट है हमारी, रेडी स्टेट है, ये वेट स्टेट है, ये रनिंग स्टेट है और ये टर्मिनल स्टेट है। अब इसके बाद हमारी क्या है, थर्ड नंबर पे है रनिंग स्टेट। अब रनिंग स्टेट को हम कैसे डिफाइन करेंगे, process being executed by the CPU, यानी कि सीपीयू से प्रोसेस को एग्जीक्यूट कर दिया गया है, ठीक है। सो रनिंग स्टेट को हम लिखेंगे process being executed by CPU. Number four पे है वेट। सो वेट क्या, देखो वेट का मतलब क्या होगा, वेट स्टेट में यानी कि किसी वजह से हमारी जो प्रोसेस है वो इंतजार कर रही होगी, तो इसको हम लिखेंगे process waiting for Waiting for some reasons, some reasons तो नहीं होगा बट सम रिसोर्सेज, कुछ ना कुछ कमी होगी तभी तो वो इंतजार कर रही होगी अपनी रेडी स्टेट में वापस जाने के लिए। अब लास्ट में बचता है हमारे पास पांच नंबर पे है टर्मिनल। अब टर्मिनल क्या है, the process is over. Terminal state को तब आएगा जब हमारी प्रोसेस जो है वो ओवर हो जाएगी। अब एक बार इसको बड़े वापस से समझ लो, बड़े ध्यान से समझो। इसका जो डायग्राम है इसको हम बोलेंगे स्टेट्स ऑफ मेमोरी, ठीक है। ब्लैक मार्कर, अच्छा ये मिल गया। इस डायग्राम को हम बोलेंगे sorry state of a process. एक प्रोसेस के कौन कौन से स्टेट होते हैं दोबारा समझते हैं। पहला हमारा रनिंग स्टेट है, रेडी स्टेट है, sorry start state, ready state, running state, wait state and terminal state. अब सबसे पहले देखो स्टार्ट स्टेट क्या है, जब कोई भी चीज शुरू होगी तो वो हमारी स्टार्ट होगी। Like initial state of a process is called a start state and then the process is ready after wait. Second ready state हो गई हमारी ये। थर्ड स्टेट क्या है, थर्ड है हमारी, थर्ड नंबर कौन था, रनिंग स्टेट था। Process being executed by the CPU, okay, जो प्रोसेस सीपीयू ने एग्जीक्यूट कर दी वो हमारी रनिंग स्टेट में, रनिंग स्टेट बोलेंगे इसको। नंबर फोर क्या है, नंबर फोर वेट स्टेट है, यानी कि वेट का मतलब क्या होता है, रुकना होता है। और रुकते हम क्यों हैं, ठीक है, लाइक लाइक अगर मैं मान लो मुझे दिल्ली जाना है और मैं स्टेशन पर रुका हुआ हूँ, तो क्यों रुका हूँ, बिकॉज हमारी ट्रेन नहीं आई है अभी। जब ट्रेन आई तो मैं क्या रुका रहूंगा, वरना मेरी ट्रेन छूट जाएगी, ठीक है। तो क्या है, the process waiting for some resources, किसी चीज का इंतजार कर रही होती है। नेक्स्ट है terminal, the resources is over, ठीक है। अब जैसे आपने सुना होगा आनंद विहार टर्मिनल है, तो क्या होता है वहां पे रूट खत्म हो जाता है, तो उसको हम टर्मिनल भी बोलते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब आगे हम पढ़ेंगे सेकेंड, ये तो हमने पढ़ लिया प्रोसेस मैनेजमेंट, ठीक है। अब हम कवर करेंगे हमारा अगला टॉपिक, ओके। तब तक आप लोग बताओ कि अभी आप लोगों के स्कूल में कौन सा चैप्टर चल रहा है। मुझे पता है मेरा सिलेबस स्लो है, बट मैंने जितना पढ़ाया है आप लोगों को, कोई मैंने ऐसा टॉपिक नहीं पढ़ाया जो मैंने दिल से नहीं पढ़ाया हो, ठीक है। मेरी कोशिश ये होती है कि मैं जो टॉपिक आप लोगों को पढ़ाऊँ ना, मतलब अपना बेस्ट दे के पढ़ाऊँ, फिर चाहे मुझे लैपटॉप यूज़ करना पड़े, पीपीटी बनाना पड़े, बिकॉज आप लोगों को क्या लगता है पीपीटी, देखो अगर जब मैं पीपीटी बनाता हूँ ना तो मुझे वाइट वीडियो, ये जो बोर्ड वाली वीडियो है ना, इससे ज़्यादा टाइम लगता है, बिकॉज पहले मुझे पीपीटी बनानी होती है, ठीक है, फिर उसके बाद फिर उसके बाद उसको प्रॉपर उसमें एक एडिटिंग करने में और ज़्यादा टाइम लगता है। नेक्स्ट है प्रोसेस शेड्यूलिंग। नेक्स्ट क्या था, प्रोसेस शेड्यूलिंग।
है ना। और अब सर्दियाँ आ गई तो अपना अपना ध्यान रखें, बिकॉज क्या होने वाला है पता है, तबीयत खराब। अब देखो क्या होगा इसके अंदर, प्रोसेस शेड्यूलिंग में होगा क्या, मेन इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं पॉइंट वाइज आपको बता देता हूँ, allocation of CPU time to various process in memory. अब इसको आप एक लाइन में लिख सकते हो, बेसिकली करता क्या है, allocation of CPU time to various process, various process is called, uh, various process in memory, ठीक है, is called process scheduling. और अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जब आपको मैं पाइथन पढ़ाऊंगा ना तब मैं आपको बताऊंगा कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कितनी फन है और कितनी आसान है समझनी, ठीक है। बस आपको एक समझाने वाला चाहिए जो आपको मस्त तरीके से समझा सके। अब ये है प्रोसेस शेड्यूलिंग। अब यहाँ से देखो प्रोसेस शेड्यूलिंग है क्या, बेसिकली सीपीयू टाइम को एलोकेट करना प्रोसेस को, लाइक ये प्रोसेस है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल के लिए। अब इसको क्या करना है, इसको एलोकेट करना, ठीक है, और क्या एलोकेट करना, क्या एलोकेट करना, सीपीयू टाइम, ठीक है, और वो भी कहाँ, कहाँ सीपीयू टाइम एलोकेट करना, वो भी मेमोरी में, ठीक है। इस पूरे को हम क्या बोलते हैं, प्रोसेस शेड्यूलिंग बोला जाता है। अब कॉमन शेड्यूलिंग जो तरीके हैं वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अब ये भी जब आप आगे जाओगे ना तो आप ये सारे पढ़ोगे और इनको बहुत इन डेप्थ पढ़ोगे, इनके एल्गोरिदम्स होते हैं वो पढ़ोगे आप। सबसे पहले हमारा है F C F S, F C F S. अब एफ सी एफ एस का देखो फुल फॉर्म क्या है, first come, first come and first served, ठीक है, मानी कि जो पहले आएगा उसको हम पहले अलॉट करा देंगे, ठीक है, समझ गए बात को, बस इतना ही है। एंड नेक्स्ट है हमारे पास राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग। क्या है, राउंड, राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग। अब देखो इसके अंदर क्या होता है। अब इसमें क्या है, इसमें बात ऐसी नहीं है, इसमें नहीं है, नहीं भैया ऐसा नहीं है, जो पहले आया वो नहीं। इसमें क्या है कि एवरी प्रोसेस, इसमें है कि every process is given some fixed amount of time. हर प्रोसेस को एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ टाइम दिया जाता है उसको एग्जीक्यूट होने के लिए। ओके, Time on CPU. अब एक, एक और यहाँ से आपको बता देता हूँ मैं, एक और टर्म समझ लो। जो ये फिक्स टाइम होता है हर प्रोसेस को जो दिया जाता है उसको हम बोलते हैं टाइम स्लाइस। क्या बोलते हैं? सो हम इसको नीचे लिख सकते हैं कि this time is known as time slice, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे नेक्स्ट एक और चीज देखो, if the process is over during that time, ठीक है। अब यहाँ समझो, देखो अब बात क्या है, अब एक केस है कि अगर जो हमने टाइम दिया उसको, अगर वो उतने में हमारी प्रोसेस चल गई, ठीक है, अगर उतने में प्रोसेस ओवर हो गई तो क्या होगा, तो हमारी जो प्रोसेस है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, अगर गिवन टाइम के अंदर, अगर गिवन टाइम में प्रोसेस, प्रोसेस एंड हो गई, क्या हो गई, प्रोसेस एंड, तो क्या हो, तो फिर क्या होगा, प्रोसेस को, प्रोसेस इज टर्मिनेटेड, ठीक है। यानी कि अगर हमने उसको पाँच मिनट का टाइम दिया, हमारी प्रोसेस उसके अंदर फोर फाइव साढ़े चार मिनट में हमारी प्रोसेस एंड हो गई, तो क्या होगा, उस प्रोसेस को टर्मिनेट कर दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन भैया अगर ऐसा ना हो तो क्या होगा, सुनो फिर, अगर ऐसा नहीं होगा तो, अगर ऐसा नहीं होगा, देखो इफ नॉट, फिर क्या होगा, then the state of process, process is, is change to, इसका जो स्टेट है वो हम चेंज कर देंगे वेटिंग में, इसको हम वेटिंग में डाल देंगे, ठीक है, इसको हम डाल देंगे वेटिंग स्टेट के अंदर, ओके। अब आते हैं अपने एक और नेक्स्ट, एक और शेड्यूलिंग बची है इसमें, ओके। एक और हमारी शेड्यूलिंग है shortest job first, shortest, shortest job first, okay. एक सेकंड के लिए वेट करेंगे हम, ओके। शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट में देखो क्या होगा, अब आपको क्या समझ में आ रहा है यहाँ पे, सॉरी शॉर्टेस्ट जॉब नेक्स्ट है, ओके, सॉरी मैं अपना फ़ोन साइलेंट करना भूल गया था। अब क्या है, सीपीयू क्या, क्या करेगा यहाँ पे, CPU picks the next job that will take shortest time, यानी कि देखो पहले क्या करेगा, सारी जॉब प्रोसेस में आ जाएंगे, ठीक है। अब जो जॉब, ठीक है, यानी जो प्रोसेस को, जिस प्रोसेस को सबसे कम टाइम लगेगा, ठीक है, सबसे कम टाइम, यानी कि the process that that will take least time time to complete will be executed first. बात समझ गए? यानी कि जितनी प्रोसेस अवेलेबल है मेमोरी में, उनमें से जो प्रोसेस सबसे कम टाइम लेगा, ठीक है, हम उसी प्रोसेस को सबसे पहले एग्जीक्यूट कराएंगे, ठीक है। तो ये हमारे हो गए दो फंक्शंस कंप्लीट। अब हम कवर करेंगे अगले फंक्शंस को, ठीक है। अब बात देखो क्या कहते हो तुम लोग, जल्दी जल्दी से बताओ। अच्छा एक बात बताओ, आपको कौन सा मेरा ऐसा चैप्टर है जो सबसे अभी तक अच्छा लगा है, जो सबसे मतलब मज़ा आ गया हो जिसमें पढ़ने में, ठीक है। चलो कमेंट सेक्शन में बताना। अब हम आते हैं थर्ड फंक्शन के ऊपर, ठीक है। थर्ड फंक्शन हमारा है मेमोरी मैनेजमेंट। आप इसको थोड़ा ध्यान से समझना, ठीक है। अब मेमोरी मैनेजमेंट क्या, इसमें एक्चुअली इसमें कई सारे पॉइंट हैं, इसलिए आपको इसको थोड़ा ध्यान से समझना है। अब सिंपल जो मैंने बताया था, इसमें करना क्या है, इसमें है कि allocating memory to various process and resources, यानी कि जब हम कई सारे प्रोसेस को allocating memory to various process and resources is called, इसको हम बोलते हैं मेमोरी मैनेजमेंट। ओके, हमें ये बात समझ में आ गई। हमें मेमोरी हम एलोकेट कर रहे हैं प्रोसेस को, रिसोर्सेज को, इसको हम बोलते हैं मेमोरी मैनेजमेंट, ठीक है, बात क्लियर है। अब इसके कुछ फंक्शंस भी हैं, क्या है वो भी समझ लो। ओके, फंक्शंस क्या हैं देखो। पहला फंक्शन क्या है कि इट कीप्स ट्रैक, यानी कि इसको पता है ट्रैक, गलत स्पेलिंग लिख दी मैंने, कोई बात नहीं, बिगाड़ लेता हूं मैं तो। It keeps tracks of each and every memory, यानी कि जो भी मेमोरी ये दे रहा है, ठीक है, उसका इसने क्या बना रखा है, यानी हिसाब किताब, शुद्ध हिंदी में बात करें तो, ठीक है, एवरी मेमोरी लोकेशन, यानी जो भी इसने मेमोरी बांटी है, है ना, उसका इसने हिसाब किताब लिख रखा है। जैसे हम कोई भी पैसा अपना देते हैं किसी और को तो हम उसको लिख लेते हैं, ठीक है, सेम चीज़ इन्होंने इन्होंने भी कर रखी है। अब इनका अगला फंक्शन है वो ये है कि अब ये क्या करते हैं, अब ये चेक करते हैं, क्या चेक करते हैं, check how much memory is allocated, ठीक है, कि कितनी मेमोरी जो है वो एलोकेटेड कर दी, वो एलोकेट कर दी गई है, और साथ में, ठीक है, और कैसे एलोकेट करी है, and how it to be allocated, because बहुत सारे एल्गोरिदम होते हैं जो आप आगे चल के पढ़ेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट है वो ये है कि decide which process will get memory at what time, यानी कि क्या कर रहा है ये डिसाइड कर रहा है कि आ, किस प्रोसेस को, process will get memory at what time, यानी कि ये कहना चाहता है कि बहुत सारी प्रोसेस अगर आ गई हैं तो उसमें से किस प्रोसेस को कितने वक्त पे कौन कौन सी मेमोरी एलोकेट करनी है, ये कौन देखता है, मेमोरी मैनेजमेंट का काम है ये देखना। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आप एक और समझ लो बस कि ensure the ensure the safety of data, safety of data, data in the memory allocated, ठीक है, मेमोरी एलोकेटेड यानी कि हमने जो भी मेमोरी एलोकेट करी है उसमें जो डेटा है उसकी सेफ्टी को भी हमारा मेमोरी मैनेजमेंट जो है वो इंश्योर कर रहा होता है। अब कई सारी जो है हमारी common manage common memory management techniques हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ इस तरीके से ही, ठीक है। वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होगी, इसके बाद कुछ देर में ही हम इसको समाप्त कर देंगे। अब वो है, पहला है देखो सिंगल मेमोरी एलोकेशन, वो क्या है, पहला है हमारे पास सिंगल मेमोरी एलोकेशन। अब मेरा हाथ लिखते लिखते दर्द होने लगा है तो मैं आपको ऐसे समझा देता हूँ। अब इसमें क्या होता है, अवेलेबल मेमोरी जो होती है, अवेलेबल मेमोरी का मतलब है यानी कि जो भी मेमोरी है हमारे पास वो हम सारी दे देते हैं किसको, एक ही एप्लीकेशन को। किसको दे दी हमने सब, सिंगल एप्लीकेशन, ठीक है, single application at a time, यानी कि एक टाइम में हमने सारी मेमोरी दे दी सिंगल एप्लीकेशन को कि भाई लो बहुत मेमोरी अवेलेबल है मेरे पास, तुम ले लो आराम से, ठीक है। उसने कहा लाओ भैया क्या दिक्कत, हमको मेमोरी चाहिए थी, ओके ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट वाले की तरफ। नेक्स्ट वाला क्या करता है, वो पार्टीशन एलोकेशन है, यानी कि ये भी हम समझाते हैं अभी। देखो पार्टी स्पेलिंग से सही कर लूँ मैं अपनी, पार्टी के बाद स्पेलिंग गलत हो गई, कोई बात नहीं।
R T I T I O N E D, allocation, ठीक है। ये क्या है, पार्टीशन एलोकेशन। अब इसमें क्या है देखो, इसमें जो प्राइमरी मेमोरी है उसको हम डिफरेंट एरियाज, अच्छा पहले समझो पार्टीशन क्या होता है। जब हम अपनी प्राइमरी मेमोरी होती है ना, अपनी प्राइमरी मेमोरी को जब हम डिफरेंट एरियाज में या फिर डिफरेंट पार्ट में जब हम उसको डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, जब हम इसको क्या कर देते हैं डिवाइड, और कैसे डिफरेंट एरियाज के अंदर, तो उसको हम बोलते हैं पार्टीशन, पार्टीशन। ओके, अब अब क्या है देखो, एक प्रोसेस को हमें रन करना है, क्या करना है हमको, एक प्रोसेस को हम रन कर रहे हैं, सो रनिंग अ प्रोसेस। अब इसमें क्या है, मेमोरी चाहिए। सो मेमोरी क्या है, इसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, इसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से क्या होती है, एलोकेट होती है। क्या होती है, एलोकेट। और कहाँ से होती है, डिफरेंट पार्टीशन से, डिफरेंट पार्टीशन से मेमोरी इसको एलोकेट कराई जाती है प्रोसेस को। ओके, अब हमारे पास अभी बचते हैं, अभी और भी है हमारे पास, अभी इतनी जल्दी नहीं ख़त्म होगा ये चैप्टर, थ्योरेटिकल चैप्टर है भाई, इसीलिए टीचर तुम्हारे बचते हैं इसको पढ़ाने से, समझे। चलो अब है नेक्स्ट हमारे पास paged memory management, paged memory management, management. Okay next, अब देखो इसमें क्या है, पेज मेमोरी में क्या है, जो प्राइमरी मेमोरी है हमारी उसको हम फिक्स्ड साइज यूनिट में बांट देते हैं। इसमें हम क्या करते हैं, जो हमारी प्राइमरी मेमोरी है इसको हम बांट देते हैं फिक्स्ड साइज यूनिट्स में, fixed size unit, fix size unit में, ठीक है। और फिक्स साइज यूनिट को हम क्या बोलते हैं, पेज फ्रेम्स। क्या बोलते हैं हम, पेज फ्रेम्स, ठीक है। अब एक और है अभी तो भैया कितने हैं, अरे पढ़ते जाओ, Computer science में बहुत मज़ा आया पढ़ने में, आप बस पढ़ते नहीं हो। नेक्स्ट इज सेगमेंटेड, ठीक है, मैंने स्पेलिंग लिख दी गलत तो क्या बिगाड़ दूंगा मैं, तो दोबारा लिख लेता हूँ, सेगमेंटेड मेमोरी मैनेजमेंट।
ओके, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर जो मेमोरी है उसको हम सेगमेंट्स में हमको डिवाइड करना पड़ता है, ठीक है। हाँ भैया ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अब हमारे पास दो, दो फंक्शन और बच रहे हैं, ठीक है, दो फंक्शन और हैं, उनको हम कवर कर लेते हैं जल्दी से। क्या कहते हो? हाँ भैया जल्दी से कवर कर लो। चलो बस बिगाड़ रहा हूँ फुर्ती से, ठीक है। और ये बिगाड़ते बिगाड़ते बोर्ड का कलर हुआ थोड़ा सा डल, कोई बात नहीं, इसके बाद हम धुलाई कर देंगे इसकी। अब नेक्स्ट क्या है देखो, वर्चुअल मेमोरी। तो अब मैं आपको थोड़ा सा रफ्तार से समझाता हूँ। वर्चुअल मेमोरी बेसिकली होती क्या है, जब हमारी जो प्राइमरी मेमोरी है, लाइक हमारी जो रैम होती है, ठीक है, जब हमारी रैम है, अब ये हमारी भर गई, मान लो क्या हो गई फुल, तो जो मेमोरी अलॉट होती है वो हमारी किससे होती है, हमारी जो हार्ड डिस्क है, ठीक है, इससे हमारी जब मेमोरी एलोकेट होती है तो हम उसको बोलते हैं वर्चुअल मेमोरी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास आई ओ मैनेजमेंट। अब आई ओ, आई और ओ मैंने क्या बताया था भैया, आई बताया था इनपुट, ओ बताया था आउटपुट। सो, अब एक यहाँ पे क्या होता है, एक मैनेजर होता है, वो उसका नाम क्या है, मैनेजर क्या करता है, देखो ये क्या होता है, I by O manager, I A by O manager किसका, ओ एस का। वो इंश्योर करता है क्या कि जितनी भी मेमोरी, जितनी भी आ, रुको, आई ओ मैनेजर काम है to connect the process, to connect the process, यानी कि जो प्रोसेस चल रही है हमारी, process to actual IO device, to actual IO device, मतलब कि जो इनपुट आउटपुट डिवाइस की हमको ज़रूरत है उसको हमारा आईओ मैनेजर जो है वो कनेक्ट करवाएगा इस प्रोसेस के लिए इसको ज़रूरत है। अब कनेक्ट कैसे कराएगा, थ्रू वेरियस एल्गोरिदम्स। जब आगे पढ़ोगे तो हर चीज़ का एक एल्गोरिदम होता है। अगले चैप्टर में बताऊंगा आपको कि एल्गोरिदम क्या होता है, कैसे डिफाइन करते हैं, ठीक है। अब एक और चीज़ बच रही है, वो भी पढ़ लो जल्दी से, वो क्या है, यूज़र इंटरफेस। यूज़र इंटरफेस को हम यूआई भी बोलते हैं, ओके। अब यहाँ समझो क्या है, the way that a computer and a user communicate. तो हम इसको लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे हम कि the way user and computer communicate is known as UI.
अब यूआई के अंदर देखो दो चीज़ें हैं, वो क्या है, एक होता है जीयूआई और एक होता है हमारा सीएलआई, ठीक है, एक होता है हमारा सीएलआई। अब जीयूआई का मतलब होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, ठीक है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। अब ग्राफिकल यूजर इंटरफेस जो है इसका एक और, इसको हम एक और नाम से बुलाते हैं, वो होता है डब्ल्यू आई एम पी। ये ध्यान से रखना है इस नाम को, और इसको हम बोलते हैं विंडोज, ठीक है, आइकन्स मेन्यू एंड पॉइंटर, ठीक है। अब होता क्या है, जीयूआई के अंदर हमारा जो इंटरफेस होता है उसके अंदर आइकन्स होते हैं, हम आइकन्स के थ्रू हम काम करते हैं। और इसका एडवांटेजेस ये है कि हमको जल्दी समझ में आ जाएगा, आइकन है, यूज़र कोई नया यूज़र चला रहा है कंप्यूटर, उसको जल्दी दिखाई दे जाएगा चीज़ें, तो यूज़र फ्रेंडली हो जाता है। अगर हम बात करें सी एल आई की, तो सी एल आई क्या है हमारा, सी एल आई होता है हमारा कमांड लाइन इंटरफेस। अब ये क्या होता है कमांड लाइन इंटरफेस, यानी कि हमारा जो पूरा ओएस है वो कमांड पे बेस्ड होता है, ठीक है। हम इसको पूरा कमांड के बेसिस पर चलाते हैं और कमांड कुछ स्पेशल कमांड होती हैं स्पेशल पर्पस के लिए, ठीक है। अब हम सी एल आई में अगर हम बात करें तो हम आ, हम लाइनक्स का एग्जांपल ले सकते हैं, ठीक है। अब सी एल आई का एडवांटेज क्या है कि सी एल आई ज़्यादा फास्टर होता है किससे, जी यू आई से। बिकॉज क्यों, बिकॉज इसमें क्या होता है, इसको कम मेमोरी चाहिए होती है सी एल आई को जी यू आई के कंपैरिजन में। तो बस स्टूडेंट्स आज की वीडियो में इतना ही, मुझे पता है थ्योरेटिकल था, ठीक है। जो भी स्टूडेंट्स यहाँ तक देखें ज़रूर एक बार कमेंट करें कि I studied till the end, ठीक है। बाकी हम सब मिलेंगे आप सभी को अगली वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक कर देना, साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना।